सो हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करने एक प्रैक्टिस सेट जो कि इंपॉर्टेंट होगा आपके आने वाले एयरफोर्स एग्जाम के लिए। और अब देखिए जितने भी प्रैक्टिस सेट मैं करवा रहा हूँ उनको ध्यान से अच्छे से करिए, क्योंकि यहाँ से डायरेक्टली आपको एग्जाम में आपके क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। इस वजह से हल्के में ना लें इन प्रैक्टिस सेट्स को। जो आप प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं, अगर आप जैसे मैंने आपको पहले बता रखा है आपको प्रैक्टिस सेट कैसे सॉल्व करना है और कितने सॉल्व करना है, जितने आप सॉल्व कर रहे हैं वो टाइम बाउंड मैनर में करें, नेगेटिव मार्किंग को ध्यान में रखते हुए करें। यहाँ पे तो जो मैं सिखाना चाहता हूँ वो आप सीख के जाएंगे तो, और यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। और जो चीज़ें मैं आपको सिखाऊंगा यहाँ पे ट्रिक्स बताऊंगा वो आपके एग्जाम टाइम में काम आएंगी। और ऐसी एक ट्रिक मैं आपको बताऊंगा जो स्पेलिंग एरर वाला क्वेश्चन आता है उसको सही करने का, वो आज ट्रिक मैं आज आपको बताऊंगा कि कैसे आप बिना स्पेलिंग को जाने भी सही आंसर तक पहुंच सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और हाँ, मेक श्योर आपने सब्सक्राइब कर रखा है चैनल को और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर रखा है ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे टाइम पर। Telegram पे भी जुड़े रहना, वहाँ पे भी मैं अभी एक इंग्लिश की वोकैब्स की और वन वर्ड सब्सटीट्यूशन की सीरीज़ लॉन्च करने वाला हूँ। आज ही से वो मोस्ट प्रोबेबली लॉन्च हो जाएगी। और जीके की तो आपकी कंटिन्यूस चल ही रही है। शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, identify the incorrect part the man. यहाँ पे आपको इनकरेक्ट पार्ट बताना है। और देखिए मैंने ये वाला प्रैक्टिस सेट जो है Telegram पे सुबह अपलोड कर दिया था और उम्मीद करता हूँ सभी ने इसको सॉल्व कर लिया होगा। तो अगर आप नए हैं तो या फिर आपने Telegram ज्वाइन भी कर रखा है तो आपको यही काम करना है डेली। मैं मॉर्निंग में प्रैक्टिस सेट्स अपलोड करूँगा, एक प्रैक्टिस सेट मॉर्निंग में और दूसरा आफ्टरनून में, और उसके सोल्यूशंस उसी दिन आपको मिल जाएंगे यूट्यूब में वीडियो फॉर्मेट में। तो आपको टेस्ट करना है, पहले तो खुद से सॉल्व करना है और फिर यहाँ पे आके देखना कि हम मेरा प्रोसेस ऑफ थिंकिंग क्या था और सर कैसे बता रहे हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं। यहाँ पे आपको इस पहले क्वेश्चन में एरर बताना है कौन से पार्ट में। The man who they thought to be gentleman turn out to be a rogue, यानी कि जिसको उन्होंने एक जेंटलमैन समझा था वो तो एक बेकार आदमी निकला। तो अब यहाँ पर आपको बताना है कि गलत पार्ट कौन सा है। तो यहाँ पे जो एरर है वो है पार्ट ए में। एरर क्यों है? क्योंकि यहाँ पे हु की जगह हुम आएगा। अभी हुम क्यों आएगा? क्योंकि यहाँ पे तीन सब्जेक्ट्स और दो मेन वर्ब्स हैं, इस वजह से यहाँ पे हु की जगह हम लोग हुम का यूज़ करेंगे। अगला question fill in the blank का है। The villagers dash the murderer of their leader by burning the police van, protested, avenged, mourned या फिर कंसोल्ड। अब इस क्वेश्चन का आंसर आपको बहुत ही ध्यान से अगर सेंस लेके क्वेश्चन का देना है। अभी मैंने क्यों बोला है सेंस लेके देना है, देखिए अभी यहाँ पे चार वर्ड दिए हैं, प्रोटेस्टेड, एवेंज्ड, मोन्ड और कंसोल्ड। सबका मीनिंग अलग है लेकिन सिमिलर है, मतलब ऑलमोस्ट सिमिलर है चारों का मीनिंग। ऑलमोस्ट तो नहीं कहूँगा, एक को छोड़ के इसको छोड़ के बाकी तीन का ऑलमोस्ट सिमिलर मीनिंग है। लेकिन अब कौन सा आएगा वो आपको सेंटेंस से ही पता लगेगा, क्वेश्चन से ही पता लगेगा। अब देखिए प्रोटेस्टेड का मतलब होता है कि किसी चीज़ के लिए, जैसे कि भी आप देख रहे होंगे सी ए ए यानी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के प्रोटेस्ट हो रहे हैं। तो प्रोटेस्ट क्या होता है? हिंसा के साथ होते हैं। एवेंज क्या होता है? एवेंज मतलब होता है बदला लेना, यानी कि आपसी बदला लेना, यानी कि दो इंडिविजुअल्स के बीच ये बदला होता है। मोन्ड का मतलब क्या होता है? दुख मत बनाना, शोक जताना। और कंसोल तो मैंने बता ही दिया, कंसोल का मतलब होता है किसी को दिलासा देना। अब यहाँ पे कौन सा वर्ड आएगा? यहाँ पे वर्ड आएगा प्रोटेस्टेड। क्यों? क्योंकि अब मैंने बताया प्रोटेस्टेड आ रहा है, प्रोटेस्टेड का मतलब है कि किसी चीज़ के लिए विरोध करना और उसमें हिंसा का इन्वॉल्वमेंट होता है। तो अब हमें कहाँ से पता चलेगा कि यहाँ पे हिंसा हो रही है? ये चीज़ बता रहा है। देखिए, बर्निंग द पुलिस वैन, उन्होंने पुलिस वैन को जला दिया। इससे पता चलता है कि आगजनी, ये हिंसा हुई है। इसका मतलब है कि ना तो मोन्ड होगा ना एवेंज होगा, प्रोटेस्टेड होगा। मोन्ड हो जाता अगर ये चीज़ ना लिखा होता कि by burning the police van. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Fill in the blank with adverb of frequency. यहाँ पे विद एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी में भरना है। Ramesh dash goes to the auditorium, now, always, today या फिर ऑलमोस्ट। यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ऑलवेज। क्यों? देखिए रमेश गोज, अब ये गोज से हमें पता चल रहा है कि गोज का मतलब है वो पहले भी जा रहा था, अभी भी जा रहा है और इन फ्यूचर भी जाएगा। नाउ का मतलब है अभी, इन दिस मोमेंट. टुडे का मतलब है आज, ऑलमोस्ट का मतलब है कभी कभी, ज़्यादातर। लेकिन ये सारे तीनों गलत होंगे क्योंकि अभी मैंने बताया कि वो पहले भी कॉन्टीन्यूसली जा रहा था, अभी भी जा रहा है और फ्यूचर में भी कॉन्टीन्यूसली जाएगा। इस वजह से ऑलवेज यानी हमेशा, ऑप्शन नंबर बी। अगला है आर्टिकल का क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Fill in the blank with correct article dash USA is the largest economy of the world. अब डैश की जगह क्या आएगा? ए आएगा, एन आएगा, द आएगा या फिर कोई आर्टिकल नहीं आएगा। तो यहाँ पे आएगा ऑप्शन नंबर सी, द. अभी द क्यों आएगा? क्योंकि आप जाने क्या होगा, क्योंकि यहाँ पे एक स्पेसिफिक कंट्री की बात हो रही है। मैं बार बार आपको बता चुका हूँ, जहाँ पे भी कोई स्पेसिफिक चीज़ की बात हो, स्पेसिफिक नाम की बात हो, स्पेसिफिक कंट्री कुछ भी स्पेसिफिक हो, वहाँ पे हम द आर्टिकल का यूज़ करते हैं। और एन का भी बता रखा है मैंने कि जहाँ पे वॉवेल आया उसके तुरंत बाद वॉवेल साउंड, तो वहाँ पे एन का यूज़ करते हैं। आइडेंटिफाई द बेस्ट रिप्लेसमेंट, तो यहाँ पे जो अंडरलाइंड ये है इसका आपको रिप्लेसमेंट ढूंढना है, इसकी जगह कोई अगर आ सकता है तो देखिए। You will be late if you do not leave now, यानी कि तुम लेट हो जाओगे अगर तुमने अभी यहाँ से नहीं निकले। तो did not leave होगा या फिर लेफ्ट होगा या फिर will not leave होगा या फिर कुछ इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत नहीं है। इसका सही आंसर है option number D, no improvement, यानी इसमें कोई इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत नहीं है। और देखिए उम्मीद करता हूँ या तो आपने सॉल्व कर लिया होगा इसको पहले, और या फिर आप अभी मेरे साथ सॉल्व कर रहे हैं और अपना स्कोर, क्योंकि आपको कमेंट में बताना है पूरा ये देखने के बाद कि कितने मेरे सही हुए। ठीक है, अगला देखते हैं, choose one word from the choice. यहाँ पे आपको वन वर्ड चूज़ करना है, one who keeps the bird, यानी जो पक्षियों को रखता है अपने पास उसको क्या बोलते हैं, जो पक्षियों को चिड़ियों को रखता है। सेरी कल्चर, एक्चुअली सेरी कल्टेव या फिर सेरी कल्चर जो भी आप बोलो।
ये पिसरी, ये हिस्ट्री और ये है ऑप्शन नंबर डी एवियरी। ठीक है, तो अब ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे इनके रूट वर्ड्स भी आपको मालूम होने चाहिए। यहाँ पे सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी एवियरी। अब जो भी एविया से आए, एविया से एवियन हो, एवियरी हो, एविएशन हो, उसका मतलब होता है, आपने सुना होगा एविएशन इंडस्ट्री, सुना है आपने एविएशन इंडस्ट्री? उसका मतलब क्या होता है, जो हेलीकॉप्टर्स एरोप्लेन्स होते हैं उन उस इंडस्ट्री को हम बोलते हैं एविएशन। तो एविएशन से हमें क्या पता चल रहा है, यानी जो चीज़ हवा में रहती हैं, फ्लाई करती हैं, उड़ती हैं, उड़ते हैं, उनको उसके लिए हम एविया का यूज़ करते हैं। हिस्ट्री का आपको पता है इतिहास होता है। पिसरी जो पिस पी I S C आ गया, इसका मतलब है कि उसका रिलेशन मछलियों से है कुछ, तो इसका भी रिलेशन मछली पालन से है। सेरी अगर अगर आ गया वर्ड, इसका मतलब है कि सिल्क से इसका रिलेशन है, तो सिल्क रियरिंग को सेरीकल्चर बोलते हैं, फिर सेरीकल्टिव बोलते हैं। ठीक है, अगला देखते हैं चेंज द वॉइस. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको मतलब कि कुछ रूल वूल भी नहीं पता है तो भी इसको आप एकदम ऐसे ही रट लीजिए, क्योंकि आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं और मैं हर बार ऑलमोस्ट देख ही लेता हूँ एक शिफ्ट में। तो one should keep one's promises, one should keep one's promises, इसका आपको वॉइस चेंज करना है। तो promises should be kept by someone, one promise should be kept, once a promise should be kept, promise should be kept. तो यहाँ पे वन और वंस का तो मतलब ही नहीं बनता है, इसका सही आंसर होगा option number D promises should be kept. ठीक है, अगला देखते हैं identify the antonym of the given word. अब हमें एंटोनिम यानी कि विलोम बताना है इस वर्ड का, जो कि वर्ड है वॉसीफेरस। वॉसीफेरस के एंटोनिम्स के ऑप्शंस हैं लॉडेबल, क्वाइट, डेंजरस या फिर पावरफुल। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी क्वाइट। क्यों होगा? क्योंकि वॉसीफेरस का मतलब होता है ज़ोर ज़ोर से किसी चीज़ के बारे में बताना, चिल्ला चिल्ला के, और क्वाइट का मतलब होता है शांत, इसी वजह से ये अपोजिट होगा। लॉडेबल का मतलब होता है प्रशंसा करने योग्य, डेंजरस का मतलब होता है खतरनाक, और पावरफुल का तो मतलब आपको पता ही है जो शक्तिशाली है। अगला है identify the synonym of the given word. तो आपको इस वर्ड का सिनोनिम बताना है जो कि है वेनरेट। वेनरेट के ऑप्शन है रिजेक्ट, रिमूव, लव या फिर रिस्पेक्ट। वेनरेट का मतलब होता है इज्जत, यानी कि रिस्पेक्ट, इस वजह से इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी रिस्पेक्ट। ठीक है, रिजेक्ट मतलब खारिज कर देना किसी चीज़ को, हटा देना, रिमूव का मतलब लव का मतलब प्यार। अगला है आइडेंटिफाई द करेक्ट प्रपोजिशन. यहाँ पे सही प्रपोजिशन भरना है। He will dispense dash your services on with off off double off. देखिए डिस्पेंस ऑफ और विद में आपको डिफरेंस मालूम होना चाहिए। और हाँ, डिस्पेंस ऑफ और विद से मुझे याद आया, अ लिटिल द लिटिल, ये मैंने आपको बोला था कि अगर आपको चाहिए तो बता देना, तो ऑलमोस्ट बहुत लोगों ने बोला इसके रिगार्डिंग, तो अब आपको इसके रिगार्डिंग एक वीडियो मिल जाएगा और उसमें ना सिर्फ मैं आपको वो बताऊंगा लिटिल वाला फ्यू वाला कॉन्सेप्ट, बल्कि डिस्पेंस वाला भी अच्छे से वहीं पर आपको क्लियर कर दूंगा। Dispense with, of, dispense from, ये सारे कॉन्सेप्ट वहीं पे आपके मैं क्लियर कर दूंगा उसी वीडियो में, जो कि जल्द आने वाला है। अभी फॉर द टाइम बीइंग हम देख लेते हैं इसका आंसर क्या है। इसका आंसर होगा option number B with. Dispensed with का मतलब होता है किसी चीज़ से पार्टेक करना, किसी चीज़ से हटना, दूर जाना या फिर पीछा छुड़ाना।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, select the word correct verb. तो यहाँ पे सही वर्ब हमें भरनी है। It took him a long time dash the candidate's application. To considering, to consider and weigh, considering weighing या फिर to consider and to weigh. तो इसमें देख पा रहे होंगे कि आप यहाँ पे टू है तो टू के बाद फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब आएगी, तो this is wrong, this ये भी नहीं होगा क्योंकि टाइम के बाद यहाँ पे टू आना है। तो it took him a long time to consider and weigh, दो बार टू नहीं आएगा, इस वजह से ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे गलत हो जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा, टू कंसिडर एंड वे। अगला क्वेश्चन है करेक्टली स्पेल्ड वर्ड का, यानी आपको सही स्पेलिंग बतानी इस वर्ड की। अब देखिए मैंने आपको बताया था कि मैं आपको ट्रिक यहाँ पर बताने वाला हूँ कि कैसे आप स्पेलिंग एरर वाले क्वेश्चन को सही कर सकते हैं। तो अब देखिए ट्रिक है तो कुछ तो आपको थोड़ा जुगाड़ लगाना पड़ेगा। देखिए ये ट्रिक तब काम आएगी जब एक ही वर्ड की चार स्पेलिंग दी हो, जैसे इस केस में है। इस केस में क्या है, एक ही वर्ड है इंडिजिनस, अब उसकी चार स्पेलिंग दी है जिसमें कि एक सही हमें बतानी है, ढूंढनी है। तो आपको करना क्या है, अगर आपको आती है तो बहुत अच्छी बात है, आप सीधे टिक करके आगे बढ़िए, लेकिन जब नहीं आती है और ऐसे एक ही वर्ड की चार स्पेलिंग दिए हों तब क्या करना है। तो देखिए सबसे पहले तो शुरू से मतलब डिफ्रेंशिएट किए करिए कि शुरू से कि कहाँ पे अंतर है। देखिए I N D I है, देखिए हो सकता है कि ट्रिक आपको बचकाना लगे, लेकिन अब ट्रिक है तो ट्रिक है। अब मैं उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जिन लोगों को हो सक, या फिर आप हो सकता है कि आप सारी स्पेलिंग तो याद नहीं कर सकते हो, कुछ स्पेलिंग्स तो ऐसे ही हो सकता है फंस जाए और ये ट्रिक आपके काम आ जाए। तो I N D I है इसमें, इसमें भी I N D I है, इसमें भी I N D I है और इसमें I N D E है। तो एग्जामिनर हमेशा जो है जिसके ज़्यादा चांसेस होते हैं वो ज़्यादा ऑप्शन में रखता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि आई आई आई, लेकिन इसी में ई है, तो सबसे पहले इसको हटाना है जो ऑड वन आउट। तो इस टेक्निक को मैं बोलता हूँ ऑड वन आउट, यानी कि ऑड वन आउट को आपको हटाते जाना है। अब तीन में से यानी चार में से एक अलग है तो उसको हमने हटा दिया। अभी इन तीन में से अब हम अलग ढूंढेंगे, ठीक है, एक को हट गया, अब तीन में से अलग ढूंढेंगे। तो हम आगे बढ़ते हैं, आई के बाद जी है, इसमें भी जी है और इसमें भी जी है। जी के बाद इसमें ई है, इसमें भी ई है सेकंड ऑप्शन में, थर्ड ऑप्शन में आई है, यानी कि दो ऑप्शन में ई है लेकिन एक ऑप्शन में आई है। तो फिर से हम ऑड वन आउट करेंगे, इसको हटा देंगे। अब देख सकते हो सिर्फ आप दो ऑप्शन के साथ बचते हो। अगर आप इसमें गेस वर्क भी खेलते हो तो आपके फिफ्टी परसेंट चांसेस हैं क्वेश्चन सही होने के, और मैंने आपको बता रखा है अगर आपको फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस हो तो ऑप्शन को मार्क ज़रूर करना है। अब देख लेते हैं, अब, अब इसके बाद ट्रिक काम नहीं आएगी क्योंकि ऑड वन आउट अब आप नहीं कर सकते हो। इसमें देखिए ट्रिक काम आ सकती है, कैसे आ सकती है, हो सकता है आपको मालूम हो कि G E N O U S होता है, ये इतना आपको मालूम है, लेकिन उससे आगे का नहीं मालूम था। अगर इतना ही मालूम है और आप, आपको आगे का नहीं मालूम था तो आपने दो ऑप्शन ऐसे हटा दिए और आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे जी एन के बाद आई है, तो इस वजह से ये ऑप्शन भी हट गलत हो जाएगा। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है।
Identify the meaning of the given idiom और फ्रेज। तो यहाँ पे हमें ईडियम और फ्रेज का सही मीनिंग बताना है। Up to the hilt, up to the hilt का मतलब क्या होता है? Completely, up to the mark या फिर up to the final decision या फिर नन ऑफ these. तो अप टू द हिल्ट का मतलब होता है पूरी तरह से, और पूरी तरह से बता रहा है ऑप्शन नंबर ए कम्प्लीटली, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, choose the correct form of verb to fill in the blanks. सही फॉर्म ऑफ वर्ब भरनी है। He has dash his work, तो फिनिशिंग, फिनिश्ड, फिनिश या फिर टू फिनिश। तो सही आंसर आप जान गए होंगे कि यहाँ पे simple simple present, sorry present perfect है, क्योंकि यहाँ पे हैज़ है तो प्रेजेंट परफेक्ट यहाँ पे यूज़ करने के लिए हमें ऑप्शन नंबर बी को चुनना पड़ेगा। He has finished his work, ठीक है, option number B. Question number fifteen देखते हैं, fill in the blank with appropriate adjective. यहाँ पे हमें सही एडजेक्टिव भरना है। The dash Mughal emperor came to an ignominious mind end, sorry ignominious end, elder, last, later या फिर लेटेस्ट। तो लेटेस्ट हो गया, चाहे एल्डर हो गया, चाहे लेटर हो गया। लेटर हम यूज़ करते हैं जब कोई चीज़ का हम बखान करते हैं कि लेटर इट हैपेंड, यानी बाद में ऐसा हुआ, ठीक है। लेटेस्ट का मतलब होता है अभी हाल ही में, जो सबसे तुरंत अभी घटित हुआ है कोई चीज़, ठीक है, लेटेस्ट। एल्डर का मतलब हम तब यूज़ करते हैं जब हम रिलेशनशिप को दर्शाते हैं, यानी कि he is elder to me और she is my elder cousin, ऐसे, ठीक है। तो ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा, द लास्ट मुगल रूलर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, fill in the blank with appropriate conjunction. तो यहाँ पे सही कंजंक्शन के साथ भरना है। The dash the story is true और it is a widespread rumour. तो मैं एक कंजंक्शन पे भी वीडियो लाऊंगा जिसमें ये सारे इधर और नीदर नॉर, ये सारे हैट के साथ क्या आता है और ये सारे जो क्वेश्चंस होते हैं इन पे मैं एक पर्टिकुलर वीडियो लाऊंगा, ठीक है। एक ही वीडियो में सब आपका ख़त्म हो जाएगा। सही आंसर इसका होगा ऑप्शन नंबर बी ईदर। क्यों? क्योंकि यहाँ पे और है, तो ईदर के साथ हमेशा और का यूज़ होता है, इस वजह से हम ऑप्शन नंबर बी को चुनना पड़ता है। अगर नॉर जैसा कुछ होता तो हम नीदर का यूज़ करते हैं, ठीक है। आखिरी क्वेश्चन हमारा आज का, verb of the following noun, given noun. Height का हमें वर्ब बताना है, हाई, हाइटन, हाईली या फिर हाइट। तो ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन। लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देना होता है, तो कमेंट में सभी लोग इसका आंसर लिखेंगे। सिक्सटीन में से कितना आपका स्कोर है वो कमेंट में बताएंगे। और बहुत लोग अभी महा पीडीएफ डाउनलोड करने में दिक्कत आ रही है, तो देखिए मैंने पहले बता रखा है Parmar eight four nine eight at the rate Gmail dot com ये जी मेल I D है। अगर आपने डाउनलोड मतलब कि आपने पेमेंट कर दिया लेकिन फिर भी डाउनलोड नहीं हो रही है, फिर कोई दिक्कत आ रही है, तो आप स्क्रीनशॉट लेके पेमेंट आईडी का आप भेज सकते हो, आपको जो है पीडीएफ दे दी जाएगी। और ये मत एक्सपेक्ट कीजिएगा कि तुरंत एकदम मिल जाएगी, क्योंकि बहुत सारा काम रहता है, तो इस वजह से उतना एडजस्ट नहीं हो पाता है, ठीक है। तो आ, मिलते हैं इवनिंग टाइम में एक और प्रैक्टिस सेट के साथ, वो मैं आपको Telegram पे अपलोड करके दे दूंगा, उसका जो सोल्यूशन है वो आपको वीडियो में मिल जाएगा। धन्यवाद।